आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ पनीर हैदराबादी सब्जी की रेसिपी। बहुत ही क्रीमी और डिलीशियस ये सब्जी बन के तैयार होती है। आप घर में एक छोटी मोटी पार्टी में आप इसे एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करें, सभी तारीफ़ें करते हुए थकेंगे नहीं। इसे आप पूरी पराठे, नान, रोटी, चावल किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बनाना तो इसे बहुत ही आसान है। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम रेसिपी शुरू करते हैं।
पनीर हैदराबादी सब्जी बनाने के लिए गैस पे कोई कढ़ाई या पैन रखें। अब हम इसमें थ्री से फोर टेबल स्पून तेल डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने 200 ग्राम पनीर लिया है। इसे हमने लंबे में काट करके ले लिया है। सारे पनीर को इसमें हम डाल देते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। और ये लीजिए, पनीर हमने फ्राई कर ली है। ये आप देख सकते हैं, हमें इतना ही पनीर को फ्राई करके ले लेना है, इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है। सारे पनीर को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बची हुई तेल में यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज में प्याज लिया है, जिसे हमने स्लाइस में काट करके ले लिया है। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे भी हम चलाते हुए इसे हम फ्राई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च, आठ से दस काजू, एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे भी हम प्याज में डाल करके लो टू मीडियम फ्लेम पे प्याज के साथ अच्छे तरीके से हम भून लेंगे। अब यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज में टमाटर लिया है, रफली चॉप काट करके। थोड़ा सा हमने यहाँ पे धनिया के पत्ते लिए हैं, इसे भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे चलाते हुए प्याज के साथ थोड़ा हम इसे सॉटेज कर लेंगे। हमें इसे इतना भुनना है ना कि जितना कि टमाटर अच्छे तरीके से थोड़ी गल जाए। ये देखिए, अब यहाँ पे हमने 150 ग्राम यहाँ पे हमने पालक ले लिया है। इसे हमने अच्छे से धो करके ले लिया है। उसके बाद हम इसे इसमें डाल देते हैं और ढक करके एक से दो मिनट हम इसे रहने देते हैं। एक से दो मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। ये आप देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी पालक गल चुकी है। एक बार हम इसे चला लेंगे, फिर से हम इसे एक से दो मिनट हम इसे कवर कर देंगे और एक से दो मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। ये आप देख सकते हैं पालक अच्छे से गल चुकी है, टमाटर भी अच्छे से गल चुकी है। ये देखिए, इसे अब हम चलाते हुए एक बार मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और थोड़ा इसे ठंडा होने देते हैं। सारी चीज़ें ठंडी हो चुकी है। मिक्सी के जार में हम सारी चीज़ों को डाल देते हैं।
जार का ढक्कन लगा के हम इसे फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने इसका फाइन पेस्ट तैयार करके ले लिया है। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हम सेम पैन रखेंगे। अब यहाँ पे हमने सिक्स से सेवन टेबल स्पून तेल ले लिया है। आप चाहे तो बटर भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे हमने कुछ खड़े मसाले डाल दिया है। दो हरी इलायची, दो लौंग, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, आठ से दस काली मिर्च। सारी चीज़ों को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम चला लेंगे। बस हमें इसका फ्लेवर चाहिए। अब हम इसे निकाल लेते हैं सारी चीज़ों को। और ये लीजिए, सारी चीज़ों को हमने निकाल लिया है। अब हमने जो पालक का पेस्ट तैयार करके रखा हुआ था ना, इसे अब हम इसमें डाल देंगे और इसे चलाते हुए हम एक से दो मिनट हम इसे भून लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम चलाते हुए एक से दो मिनट भून लेंगे। अब हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। Half tablespoon red chilli powder, half tablespoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून जीरा का पाउडर। सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। हम इस पनीर की सब्जी में हल्दी का इस्तेमाल कम करेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट चला लेंगे। अब हम इसे कवर करते हुए दो से तीन मिनट रहने देते हैं। दो से तीन मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। अब हम इसे एक बार इस तरीके से चलाते हुए इसे हम अच्छे तरीके से पका लेंगे। ये देखिए, अब हम इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। अब यहाँ पे हमने थ्री टेबल स्पून फैटी हुई दही इसमें डाल दिया है। आप जब भी सब्जी बनाए ना, तो अगर दही आप उसमें ऐड कर रहे हो तो गैस के फ्लेम को ऑफ कर दे। उसके बाद ही सब्जी में आप दही ऐड करें। दही डालने के बाद हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। टू टेबल स्पून हमने यहाँ पे फ्रेश क्रीम डाला है। आप चाहे तो दूध की मलाई भी ले सकते हैं। क्रीम डालने के बाद हमने इसे मिक्स कर दिया है। ये देखिए, अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, क्योंकि हमने इसमें नमक अभी तक नहीं डाला था। नमक डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, एक से दो मिनट हम चलाते हुए फिर से हम इसे पका लेंगे। अब हम इसे कवर करते हुए तीन से चार मिनट हम इसे रहने देते हैं। तीन से चार मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। ये आप देख सकते हैं ग्रेवी कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, वन टेबल स्पून कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी को हाथों पे इस तरीके से क्रश करके डालें।
कस्तूरी मेथी डालने के बाद हम इसे ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें फ्राई किए हुए पनीर को डाल देते हैं। ये देखिए, सारे पनीर को आप इस तरीके से डाल दे। ये आप देख सकते हैं, हमने सारे पनीर को इसमें डाल दिया है। अब हम इसे एक बार चला लेंगे। ये देखिए, हमने इसे एक बार इसे अच्छी तरीके से चला लिया। ये आप इसका ग्रेवी का टेक्सचर देखिए, बहुत ही अच्छी सब्जी बन के तैयार हुई है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं सब्जी हमारी डन है। चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे।
और ये लीजिए,
पनीर हैदराबादी बन के बिल्कुल तैयार है। क्रीमी और डिलीशियस ये लग रही है। आप इसे पूरी पराठे, चावल, रोटी, नान किसी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। इसे आप एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.